उत्तरकाशी टनल से सुरक्षित बाहर निकलने के बाद एम्स में भरती 41 स्रमिकों से मिलने राजे के महा मही राजेपाल पहुचे उन्होंने स्रमिकों से हाल चाल जानने के बाद डॉक्टरों से बादचीत कर स्रमिकों के स्वास्ते को लेकर चर्चा की उत्तरकाशी टनल से सुरक्षित निकले 41 स्रमिकों का हाल जानने के लिए राजे के महा महीम राजेपाल लेटिनेंट गुर्मीज सिंग एम्स रिशिकेस पहुँचे मौके पर एम्स की निदेशक प्रोफेशन मोनु सिंग ने सभी स्रमिकों से राजेपाल को मिलवाया राजेपाल ने स्रमिकों से एकेक कर बाचीत की टनल में गुजडे उनके एकेक पल के बारे में जानकारी लेकर उनके होंसले की सराहना की डॉक्टरों की टीम से बाचीत कर राजेपाल ने स्रमिकों के स्वास्ते कुले कर फीडबैक विलिया डॉक्टरों ने राजिपाल को बताया कि सभी स्रमिकों का स्वास्ते बहतर है जिला रूतर प्रयाक के लिए गुरुवार का दिन बेहत खास रहा मुख्यमंत्री पुसकर सिंग धामी ने हल्दवानी नैनी ताल से वर्चूल माध्यम से जिले के 85 करोर 2 लाख लागत की 25 योजनाओं का लुकारपन और 28 करोर 48 लागत की 9 योजनाओं का सिला नयास किया कुल एक अरब 13 करोर से अधिक की विकास योजनाओं की सौगात जिले को मिले जिला मुख्याले के विकास भवन परिसर में आयोजित, कार्याले में मुख्य अति थी, प्रदेश के लोक निर्मान, प्रयतन, सिचाई, लगु सिचाई, संस्कृती और पंचायती राजमंत्री सत्यपाल महराज ने सभी योजनाओं के सिलापटों का अनावरन कर कारिक्रम का शुभारम किया. लोक निर्मान मंत्री सत्पाल महराज ने कहा कि प्रदेश के लिए गौरब का दिन है कि मुख्य मंत्री द्वारा प्रदेश वासियों को कई सैक्रों करोर विकास परक योजनाओं की सौगात दी जा रही है. उन्होंने कहा कि प्रदेश में तेजी से हो रहे विकास कारे उत्राखन को नई उचाई पर ले जाएंगे. साथ ही कहा कि विकास योजनाओं का सिला न्यास और लोकारपन होने से जिले के विकास को एक गती प्रदान होगी. मानिये मुख्यमंतरी जी ने वर्चूल माध्यम से लोकारपन कारेकरम जो थे अधिकतर हमारे हाँ लोकारपन कारेकरम थे जो योजनाओं विगत एक दो वितिये वर्सों में बंद करके तयार हुई है. उनका लोकारपन किया गया जो लगवग 85 करोड के आसपास की थी और उसके अलावा बहुत सारी योजनाओं थी जिनका से लाने आसवा लगवग 28 करोड की लागत की वो योजनाओं थी. कानपूर में अचानक आए मौसम में बदलाव से आम जन्मानस असमंजस की स्थिफी में रहा है। करन तीनों दिशाओं से हवाई चलने की वज़े से इस प्रकार का मौसम बना हुआ है। अभी दो दिनों तक इसी प्रकार का तेज इसके साथ ही छुटपुट बारिस का अंदेशा बना रहेगा। हाला कि इस बारिस से दिन के तापमान में किसी प्रकार का कोई खास गिरावट नहीं होगा। राद का तापमान कम देखी जा सकती है। अभी दो दिन तक ऐसा मौसम बना रहने का अंदेशा अनुमानित है। मौसम बिज्ञान विवाग का पूरवा अनुमान है कि अभी एक से दो दिन तक बादलों के आवाज आएगी बीच में कहीं-कहीं बूदावांदी और कहीं-कहीं हलकी बारिस से तेज बारिस होने की संभावना है। क्यूंकि इस समय अरपसागर, बंगाली, खाली और बेस्टन डिस्टरवेंस की बज़े से तीनों जगह से लगातार मौस्टर फीड पूरे देश और उत्तर प्रदेश में आ रहा है। इस तरह की संभावना अभी दो दिन तक बनी रहेगी। मई कासकन में जिले में दिसंबर माह के पहले कोहरे ने दस्तक दी है। घने कोहरे के कारण वाहनों की रफतार थम गई है। कोहरा पढ़ने से ठंड भी काफी बढ़ गई। घने गोहरे की वज़े से सडकों पर गाडियां रेंगती हुई नजर आई। कासकन जिले में सभी जग़ घना कोहरा दिखा। बटें अगली खबर के और बुंदेल खंड के महुबा की नवीन गला मंडी में अवेवस्थाओं के कारण लाखों रुपे कीमत की मुंगफली जलमगन हो गई। नवीन गला मंडी सचीव की बड़ी लापरवाही के कारण किसानों की महनत की उपजबरबाद हुई है। इसको अचानक हुई तेज बारिस से गला मंडी के मुंगफली बेचने आये किसानों का माल जलमगन होने से भारी नुकसान से किसान चिंदित है। महुबा में बेमौसम अचानक तेज बारिस का कहर नवीन गला मंडी में मुंगफली बेचने आये किसानों पर तूट पड़ा। इ नेचने के लिए खुले में रखना पड़ता है मंडिस अचीब की लापरवाही का ही खाम्याजा है कि अचानक हुई बारिज से खुले आसमान में रखी हजारों कुंटल मुंगफली की उपज बरवाद हो गई अब इसमें जो किसानु का जो नुकसान हो जा है उसके लिए जो है चति पूर्दी तो असम्मा लग रही है और उसमें जो है रिट के हिसाब से जो है बड़ुती करना पड़ेगी अब जो है किसानु को लाब मुलेगा अच्छा इस खास तोर से देखे जा पूरी मंडी में त जो है दो महीना पहली हमने सब लोगों से कहे कि जिनका माल है वो अपना हटा ले बाना में जूते चपल की दुकान में शौर्ट सर्किट से आग लग गई जिससे पचास अजार नगदी समेत लगबक 10 लाग का सामान चलकर खाक हो गया वहीं मौके पर पुलिस बल रही मौहले वासियों की मदद से आग पर काबू पाया गया वहीं फायर ब्रिगेड मशीन ना पहुचने से लोगों में भारी आक्रोश देखने को मिला मामला बेबेरू कस्वे के अगोशी रोड रावन मैदान के पास का है बढ़ते हैं अगली खबर की और प्रतापगड में रोडवेज बस और कार में जोड़दा टक्कर हो गए हाथसे में बेटी और पिता की मौथ हो गए वहीं एक ही परिवार के पांच वेक्ती गंभी रूप से घायल हो गया साथी प्रतापगड रोडवेज डिपो और कार पूरी तरह से छतिग्रस्त हो गया साथी घायलों को मेडिकल कॉलिज में भर्ती करवाया गया है वहीं अपर पुलिस अधिक्षक समेट भारी पुलिस बल मौके पर मौझूद रही मौके पर हाथसे के बाद चीक पूकार मच गई स्थानिये लोगों की मदद से कटर से काट कर शव को बाहर निकाला गया मामला जेठवारा थाना छेदर के सराय आना देव के पासका है अमेठी में तेज रफतार से जा रही डायल 112 की पी आरवी ने मोपेड सवार अधेर को टकर मार दी डायल 112 की चपेट में आने से अधेर गंभी रूप से घायल हो गया घटना की सूशना मिलते ही आसपास के लोग भी एकत्रित हो गया जब आसपास के लोगों ने हंगामा काटा तो पुलिस कर्मी युवक को सेसी लेगे गए अधेर वेक्ती नुवावा गाउं का रहने वाला है मामला अमेठी कोतवाली छेत्र के ककवा रोड के कोरारी गिर्धर शाह का है जासी जिले के चिरगाओं के अमबेटकर नगर में भीमराओं अमबेटकर बाबा साहिब की मूर्ती को रात के समय अराजक तत्वों के द्वारा छतिग्रस्ट कर दिया गया जब सुबा इसकी जानकारी स्थानी लोगों को हुई तो भीड इखठा हो गए लोगों ने नारे बाजी करना शुरू कर दिया मौके पर थाना प्रभारी SDM सहीद, तमाम थाने से पुलिस फोर्स सहीद, चिरगाओं थाना अध्यक्स संतोस कुमार अवस्थी पहुचे लोगों की मांग है कि जल से जल इस छतिग्रस प्रतिमा को बदल कर नई प्रतिमा लगाई जाए और अरज़क तक तत्वों को कड़ी से कड़ी सरजा मिले खबरों का सलसिला जारी रहेगा लेकिन वक्त हो चुका है एक छोटी से ब्रेक का आपके सरोकार की खबर आपके शेत्र की खबर और आपकी अपनी खबर पहुचाएगा News Wall India आप तक तो अभी डाउन्नोट करें News Wall India आप News Wall India देख रहे आप पहुँ आपके साथ का जोर नरायन और मेंसाथ मौजूद है हरीश अस्वाल जी और हमें बहुत खुशी हो रहे हैं कि हम इस तीन साल के सफर में एक और कदम आगे बढ़ा रहे हैं जी हाँ हमने News World India आप लॉंच किया है जिसके माधियम से आप हमसे और आसानी से जुड़ सकते है और इसके पीछे क्या मकसद है वो हरी जी हमें बताएंगे जी काजोल इसमें हमारा मकसद बहुत साफ है हम घर घर तक गली गली तक इससे जुड़ना चाहते हैं हर परिवार से हम जुड़ना चाहते हैं इस परिवार के साथ जुड़कर उनकी समस्या हैं कोई भी उसके आसपास होने वाली समस्या है वो हम तक आसानी से पहुचा सकते हैं जस्ट आप अपने मुवाइल से एक वीडियो बनाए और इसमें अपलोड कर दें तो उससे अपलोड करने से पहले आपको डाउनलोड करें और घर बैठे आप रिपोर्टर बने तो सोचे मत करिए न्यूज वोल इंडिया आप डाउनलोड और बनिए समाज की ताकर बेक के बाद स्वागत है आपका बढ़ते हैं अगली खबर की और जहासी के मेडिकल कॉलेज गेट नमबर टू के सामने एक महीने से गंभीर रूप से बिमार बत्ती पड़ा है आते जाते लोग निकलते रहें लेकिन किसी ने भी मदद करने की नहीं सोची रात नौ बजे आश्रा एंजियो के बंटी शर्मा के पास कुछ यूनिवसिटी में पढ़ने वाले बच्चों का कॉल आया कि मेडिकल गेट नंबर टू के गेट के बाहर एक गंभीर रूप से बिमार वक्ती पिछले एक महीने से पड़ा हुआ है जिसका इलाज मेडिकल में नहीं किया गया उसको भगा दिया जाता है तब से वो गेट पर ही पड़ा हुआ है आसरा एंजियो के बंटी शर्मा पूजा शर्मा रात दस बजे बारिश में मेडिकल हॉस्पिटल पहुचे और वो उस वक्ती को हालचाल देखते हुए उसे CMC सचिन मोहेरे को कॉल किया और मेडिकल के नितीश मेडिकल की इंबुलेंस इंचार्ज ने तुरन एंबुलेंस भेजी और उस वक्ती को डॉक्टर S.N. राजपूत जी ने तुरन दिखाया और एडमिट कर लिया आसरा सोसाइटी एंजियो के सफल प्रयास को लोग काफी सराह रहे हैं वहें मनसौर जीले के गाउं बाबुल्दा में चोरों के होंसले बुलंद है चोरों ने गाउं के अंदर जाकर दो मकान के ताले तोड कर सोने और चांदी के जेवर और नगदी लेकर फरार हो गए मौके पर भानपुरा पुलिस पहुँच कर जांच में जोटी है स्रावस्ति में दो व्यूको के नदी में दूबने का मामला चार दिन बाद सामने आया है जहां एक युवक का मौहनपुरा के पास नदी में शव मिला है युवक का शव भख्राल पुल के राप्ती नदी से 3 किलोमीटर दूरी पर मिला है आपको बता दे की दो चचेरे भाई स्नान कंटे हुए गहरे पानी में जाने से नदी में डूब गए थे दोनों युवक कार्टिक पुर्णिमा पर भगला पूल के राप्ती नदी में स्नान करने गए थे स्थानिय गोता खोर और NDRF की टीम चार दिनों से नदी में युवक की तलाश कर रही थी दोनों युवक सोनवा थाना छेतर के लक्षमन नगर के निवासी थे वहें उत्तरकासी में गंगोतरी नेशनल पार्क के प्रवेस्त द्वार को प्रयक्त को और तीरत यात्रियों के लिए बंद कर दिया गया है राजवेर सिंग रावत वन दरोगा प्रभारी कनूख बैरियार के निर्तित्व में अगामी 30 मार्च 2024 तक के लिए इसे बंद कर दिया गया है नेशनल पार्क के करमचारी इस मौके पर मौझूद रहे नमस्कार आज तीशन उमबर 2023 को आज गंगुत्री निश्वपार्क के गेट बंद हो गया है केंद्री सरकार और प्रदेश सरकार की उजनाव को जन जन तक पहुचाने के लिए पूरे देश और प्रदेश में विक्सित भारत संकल प्यात्रा अभ्यान चलाया जा रहा है रायबरेली जिले में विक्सित भारत संकल प्यात्रा 23 निवंबर से शुरू होकर 26 जनवरी 2024 तक चलेगी रायबरेली को विक्सित भारत संकल प्यात्रा अभ्यान के तहत आठ गाडियां मिली हैं और जल्द ही और गाडियों के मिलने की उमीद है उसके बाद जिले के ग्रामी छेत्र और सहरी छेत्रों में जाकर केंदर सरकार और प्रदेश शरकार की योजनाओं को जनजन तक पहुँचाया जाएगा विक्सित भारत यात्रा के दोरान स्वास्ते सेवाओं को लेकर जहां लोगों के आयुश्मान कार्ट राशन कार्ट जैसे अनेक योजनाओं को जानकारी दी जाएगी साथ ही उनकी योजनाओं के बारे में जाकरूप भी किया जाएगा मामला महुनानीपूर तैसील छेत्र अंतरगत ग्राम बुढई का है जहां कुछ जिनों पहले प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना के तहट सडक का निर्मान किया था जो की ठेकेदार द्वारा करवाया जा रहा है डामरी करन बिलकुल मानक विहीन नहीं हो रहा ग्रामीनों ने बताया कि सडक निर्मान में डामर का प्रयोग ना के बरावर किया जा रहा है सड़क हाँच से पकड़ कर निकल रही है जिसको लेकर ग्रामीनों ने उग्ट सड़क की जाँच कराकर मानक के अनुसार बनाये जाने की मांग की है आपको बता दे कि जब कॉल के माध्यम से स्डेम से जानकारी मांगी गई तो उन्होंने बताया कि मामला संग्यान में आया है जाँच की जा रही है जासी के मौरानीपूर में PCF में खाट प्राप्ट करने के लिए हजारों किसानों की भीड उमर पड़ी खेतो में बुगवाई के चलते किसानों को खाट की आवश्यक्ता है जिसके चलते हजारों किसान PCF मौरानीपूर खाट प्राप्ट करने के लिए पहुँच रहे हैं कुछ किसानों का कहना है कि तीन दिन से खाट प्राप्ट नहीं हुआ है वहीं बताया जा रहा है कि जिले में भारी कम मात्रा में CCF को खाद प्रतात होने से किसानों को खाद उपलब नहीं हो पा रहा है किसानों ने जिले के अधिकारियों से मांग के तहट खाद उपलब कराने की मांग की है किसानों के खेतों की नमी शूख रही है और किसानों को समय पर सरकार खाद नहीं दे पा रही है तो यूपी की डबल इंजन्स की सरकार किसानों को डीएपी खाद और जूरिया खाद देने में पूरी तरह नाकाम हो गई है अंतरास्ट्रे हिंदू परिशत के रास्ट्रे अध्यक्ष प्रवीन तोगडिया का प्राचीन सिद्ध पीट स्री गौ देवी मंदिर गौसाला नुमाईश कैंप सहारनपूर में वंदे मात्रम मिशन संस्थापक विजयकान चोहान भगत सिंग जूनियर द्वारा फूलों की मसीनों से फूलों की बरसात के साथ भव्य स्वागत किया गया स्री गौ देवी मंदिर में आयोजित कारिक्रम में विजयकान चोहान महामंडिलेश्वर संत कमल किशोर महामंडिलेश्वर पंडित धिर्जानंद के द्वाडा दॉक्टर प्रवीन तोगडिया को पगड़ी पहना कर और गदा भेट करके स्वागत किया गया मंदिर में जैश्री राम के जैकारे गुंज उठे अंतर रास्ट्रे हिंदू परिशत के रास्ट्रे अध्याग्ज दॉक्टर प्रवीन तोगडिया ने सहारनपूर में हनुमान 40 का पाठ किया पत्रकारों से बाचीत में उ जक्त बहाना ना पड़े देश जनसंख्या नियंतरन का कानून देश में बनना चाहिए अन्यथा आने वाले समय में हालात बदल जाएंगे बढ़ती हुई जनसंख्या कानून से रोकनी चाहिए हर हिंदू परिवार को देश धन की रक्षा के लिए शिवाजी महराज गुर गोविन सिंख महराना प्रताप जैसे वीरो से प्रेणा लेकर जागरुख होना चाहिए तो फिलाल के लिए इस बोलेटिन में इतना ही बने रही है हमारे साथ और देखते रही है न्यूस वाल इंडिया